हलो फ्रेंज वेलकम बाक तो माई चानल मैं रोहिनी वन्स अगेन आज यूट्यूब शॉट्स पे आपके लिए बहुत जादा अमेजिंग वीडियो लेकिया हूँ और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं 10 uses of rose water तो चलिए अफ्तात करते हैं अगर आपके आँके बहुत जादा सूजी सूजी लगती हैं अगर आपके आखों में आपको लगता है कि बहुत जादा सूजन आ गई हैं आपको आई प्रॉब्लम्स है तो आप rose water आपके cotton pads पे लेकिया आपको पे रख दीजिए आपको प पानी आड करना है या फिर और पोई चीज आड करनी है तो सबसे जादा best चीज है रोज वाटर आड कीजिए कोई भी face pack कोई भी a face mask बनाने के लिए rose water is best for your DIYs पोई ए कि अगर आपको आपको आखने का बहुत ज़ड़ा प्रॉब्लम है आखने आपको बहुत ज़ड़ा तंग कर रहा है तो rose water का यूज किजिए डेली वेसिस पर आपके आखने महीने भर में चबे जाएंगे अगर आपके पास makeup setting spray नहीं है और आप खरीदना हो जाते हैं तो आप rose water से clean भी कर सकते हो और साथ ही में पे वह आपको ग्रो करने के लिए बहुत मदद करती है नेक्स जी कि अगर आपको skin irritation हो रही है या फिर कोई itching हो रही है तो आप rose water एक बहुत अच्छा medium है जहां पर भी आपको skin irritation है वहां पर आप rose water अपलाई आपको बहुत जादा बकेट भर के rose water नहीं लेना है आपको सिफ rose water कोर भी face pack में rose water as a medium यूज करना है और वह आपको आपके बालों पर लगाना है बस आपका hair mask तयार है और आपके जो hair है वो silky and shiny हो जाएंगे अगर आपके skin में problems है आपको skin के problems बहुत जादा हो रहे है last but not the least rose water आप as a makeup remover भी यूज कर सकते हैं आपको बस makeup remover नहीं है और आप अपना makeup बस साबन से दो लेते हैं बस असा मत कीचिए just makeup remover से आप अपना makeup निकाल सकते हैं इस तरह के videos DIYs, beauty tips, fashion tips अगर आपको देखने है तो आपको चैनल पर मुझे सब्स्क्राइब करना और साथ ही में बेल लोटिफिकेशन के पर क्लिक कर लीजिए जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेंगी, बाई